Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो है फ्राइडे के दिन का और अभी सुबह का टाइम है। इस वक्त अभी सात बजे हुए हैं। तो बस वही डेली की तरह मेरा अभी सारा काम हो चुका है और मैं यहाँ पर आ गई थी फूल तोड़ने के लिए और फूल इस टाइम पे डेली ही निकल जा रहे हैं। मतलब जो मैं पूजा करती हूँ ना तो उस हिसाब से डेली फूल निकल आ रहे हैं घर से ही। और बस यहाँ पर फटाफट से अब मैं पूजा वगैरह कर लेती हूँ। इसके बाद मुझे आज बहुत सारे काम करने हैं। तो कुछ घर का काम है, घर पे बहुत सारे काम है और मुझे जाना है बाहर, तो बाहर के भी सारे ज़रूरी काम है। तो चलिए अब सारे काम को टाइम पे अपना निपटा लेते हैं। और यहाँ पर मैं आ गई थी किचन में, मुझे नाश्ता बनाना है। बच्चों की आज छुट्टी है और छुट्टी इसलिए है क्योंकि आज हमारे यहाँ पर वोट वाला दिन है। आज मतदान करने के लिए हम लोग जाएंगे, इस वजह से बच्चों की छुट्टी है। तो बस यहाँ पर मैं आ गई थी सब्ज़ी वगैरह बनाने के लिए और ये रखी हुई थी बरबटी, और बरबटी की आज मैं सब्ज़ी बनाऊंगी। तो बरबटी की सब्ज़ी ना मेरे घर में हस्बैंड को बहुत पसंद है और ये बरबटी कई तरीके की आती है, दो तीन तरह की। एक बहुत हरी हरी कलर की रहती है और एक छोटी छोटी रहती है और एक बहुत लंबी लंबी जो कि बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट सी रहती है। तो मैं मेरे यहाँ वही वाली आती है जो बहुत सॉफ्ट रहती है, काफ़ी ज़्यादा लंबी रहती है ना, तो उसकी सब्ज़ी अच्छी लगती है। हम लोग यही वाली लेकर के आते हैं। और यहाँ पर सब्ज़ी रोटी बन चुकी थी, सभी का नाश्ता एक बार हो चुका था। और नाश्ता करने के बाद मैंने यहाँ पर किचन वगैरह सब कुछ अपना क्लीन कर लिया है। साथ ही जो बर्तन वगैरह रखे थे उनको भी मैं साफ़ कर लूँगी। और कल के वीडियो में मैंने आप सभी को बताया था कि कल सुबह सुबह हमें कहीं निकलना है, तो निकलना तो हमें सुबह सुबह में ही था, थोड़ा सा जल्दी निकलना था वही मतदान करने के लिए। और उसके अलावा भी और भी बहुत सारे काम थे, तो हमने सोचा कि आज बहुत सारे जो हमारे काम है वो सब आज ही निपटा लेंगे। लेकिन सुबह जाने का जो हमारा प्लान था ना वो कैंसिल हो गया है और अब हम लोग जाएंगे लेकिन थोड़ी देर से निकलेंगे। तो अभी फ़िलहाल मैं अपने काम ख़त्म कर लेती हूँ और यहाँ पर किचन का सारा काम ख़त्म करके और मैं आ गई थी रूम में। यहाँ पे मैं ढूंढ रही थी बच्चों के कपड़े। तो अभी मेरा बहुत सारा सामान ऐसे ही पैक किया हुआ रखा है जिसमें कपड़े ही हैं। कपड़े बहुत सारे थे ना शिफ्टिंग के टाइम पे, तो मेन मेन जो थे वो मैं निकाल करके रख दी थी। और इसके बाद इधर उधर के जो सारे काम मेरे होने लगे थे तो वो सारे काम में मैं बिज़ी हो गई और जो कपड़े रखे थे वो रखे ही रह गए। और ऐसा होता है ना कि हम बहुत सजो करके रखते हैं सारे कपड़े, बड़े अच्छे से रखते हैं, लेकिन जब कुछ टाइम हो जाता है उनको रखे हुए तो फिर हम भूल जाते हैं ना। तो मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है। मैं रखी थी सारे कपड़े, बच्चों के कपड़े नहीं मिल रहे थे।
और कपड़े तो निकले हुए थे, लेकिन कुछ कपड़े ऐसे थे बच्चों के जो कि नहीं मिल रहे थे। तो मैं मैं ना थोड़ा सा भूल भी गई थी कि कहाँ पे रखा हुआ है, कुछ समझ नहीं आ रहा था। तो इस वाली अलमारी को हम लोग यहाँ पे रखे हुए और इसी में बहुत सारे बैग हम लोग रख दिए थे। और ये वो सारे बैग थे जो किसी अभी काम के थे नहीं, कपड़े ही इनमें भरे हुए हैं तो बहुत सारे बैग अभी इसमें रखे हुए हैं। और ये जब से रखे थे तब से रखे ही रह गए, हम लोगों ने इसको आ, मतलब खोला ही नहीं था। तो आज ज़रूरत पड़ी बच्चों के कपड़े ढूँढने के लिए तो मैं इसको खोल करके देखने लगी। कुछ मेरी साड़ियाँ ऐसी थी जो आ, मिल गई जो कि मैं उस दिन ढूंढ रही थी कि और मेरी साड़ियाँ कहाँ गई तो वो सारी इसी में रखी हुई है। और बच्चों के कपड़े तो फ़िलहाल मिल चुके हैं, सबका कपड़ा वगैरह मैंने निकाल करके रख दिया है। और इसके बाद फिर लंच वगैरह भी हो चुका था। लंच करने के बाद फिर से मैं किचन की साफ़ सफाई वगैरह सब कुछ करके और अभी लगभग दोपहर के तीन बजे हुए हैं तो तीन बजे हम लोग यहाँ पे रेडी हो चुके हैं। और आराम तो करने का बिल्कुल भी टाइम नहीं था। खाना खाने के बाद तुरंत से बर्तन वगैरह क्लीन करके, अपना किचन क्लीन करके और फिर मैं यहाँ पे रेडी हो गई हूँ जाने के लिए। तो हमें मतदान करने के लिए जाना है और साथ ही साथ हमारे कुछ रिश्तेदार हैं यहाँ पर तो उनके घर भी मैं जाऊँगी और हमें ना काफ़ी टाइम हो गया उनके घर गए हुए तो वही होता है ना, बहुत दिन के बाद अगर जाओ तो फिर सब लोग कहते हैं कि भूल गए हो, आए नहीं घूमने। तो इसीलिए हमने सोचा कि आज टाइम निकाल करके और थोड़ा सा सभी के यहाँ घूम लेते हैं। और हस्बैंड भी आ गए थे ऑफिस से दोपहर के टाइम पे और शाम को अब नहीं जाएंगे, तो यही था कि जो अभी शाम का हमारा बचा हुआ टाइम है, इसी टाइम पे हम सबके घर में भी थोड़ा सा घूम लेते हैं। और ये भी एक बहुत बड़ा काम ही होता है। हमारे जो रिश्तेदार होते हैं ना, वो हमारे घर आते हैं तो फिर हमें भी उनके घर जाना चाहिए। तो मुझे तो लगता है ये एक बहुत बड़ा काम ही है। सबके घर में अगर एक बार हो आओ, घूम आओ ना, तो लगता है कि हाँ बहुत बड़ा काम हो गया है। तो आज हमारी प्लानिंग यही है और यहाँ पर हम लोग रेडी हो गए थे। अन्या को भी मैंने तैयार कर दिया था और मैंने पहनी है आज साड़ी इसीलिए क्योंकि मुझे अपने रिश्तेदारों के यहाँ जाना है, तो इसलिए साड़ी पहनी है। और वैसे अच्छा भी लगता है, कभी-कभी मैं साड़ी पहनती हूँ तो मुझे खुद को भी अच्छा लगता है। और मैंने थोड़ी सी चूड़ियाँ डाल ली हैं क्योंकि इसके साथ में चूड़ियाँ अच्छी लग रही थी, तो तीन चार चूड़ियाँ हैं मैं डाली हूँ। और सर में पल्लू रख कर के मैं देख रही थी कि ये हो जाएगा कि नहीं, क्योंकि कभी-कभी ना ये पल्लू छोटा पड़ जाता है, तो वही मैं चेक कर रही थी क्योंकि मुझे जहाँ पर जाना है वहाँ पर सर पे पल्लू रखना होगा। ससुराल साइड के मेरे रिश्तेदार हैं। तो बस यहाँ पे हम सब लोग रेडी हो चुके हैं और लगभग साढ़े तीन बजे हम लोग घर से निकले हैं और सब लोग चले गए थे नीचे। मैं निकल रही थी अभी लॉक करके हर जगह। और इसके बाद जैसे ही मैं नीचे आई ना, इतनी ज़ोरों से आँख में गरम गरम हवा लगी। ती, साढ़े तीन बजे का टाइम था, बहुत ज़्यादा गर्मी थी। मतलब इतनी तेज़ गर्म हवाएँ चल रही थी ना। वैसे तो अंदर रहते हैं तो नहीं पता चलता, लेकिन जब आज घर से बाहर निकले ना तो तब पता चला कि कितनी ज़्यादा गर्मी है। और सच में जो लोग बाहर जाते हैं डेली, जैसे हस्बैंड लोग ऑफिस जाते हैं ना, और जो भी वर्किंग वूमेन भी हैं जो बाहर जाती हैं डेली, तो मानना पड़ेगा इतनी ज़्यादा गर्मी में सब लोग जाते हैं बाहर। और हम तो अंदर रहते हैं, हमें बिल्कुल पता भी नहीं चलता कितनी ज़्यादा गर्मी है बाहर। और आज मैं बाहर निकली ना तब समझ में आया भयंकर वाली गर्मी अभी स्टार्ट हो गई है। तो फ़िलहाल हम लोग जा रहे हैं और बहुत ज़्यादा दूर तो वैसे नहीं है, पास में ही है, लेकिन हमें मतदान करने जाना था, उस हिसाब से हम लोग थोड़ा सा पहले निकले थे साढ़े तीन बजे, क्योंकि पाँच बजे वहाँ पर बंद हो जाएगा। तो थोड़ा सा हम लोग पहले ही निकल गए थे, क्योंकि चेकिंग वगैरह अगर लगेगी रास्ते में तो उसमें भी टाइम लग जाता है। तो बस यहाँ पर हम चारों निकल पड़े हैं और अच्छा लगता है ना अपनी फैमिली के साथ जब कहीं जाओ। बच्चे तो बहुत ज़्यादा खुश थे ही, साथ ही साथ मैं भी बहुत ज़्यादा खुश थी, क्योंकि मैं जो रिश्तेदारों से मिलने जा रही थी ना तो अच्छा लगता है काफ़ी टाइम के बाद जब आप नए लोगों से मिलते हो, भले ही वो आप उनको जानते हो, लेकिन जब आप नए लोगों से मिलते हो ना और फिर नई नई चीज़ें पता चलती हैं, कुछ बातें होती है, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पे हम लोग आ चुके थे, सबसे पहले हम लोग आए गए थे मतदान करने के लिए और हमने सोचा आप सभी को दिखा दें, क्योंकि आप लोग भी फिर बोलोगे आप बोले थे मतदान करने गए थे वो दिखाया नहीं, तो बस थोड़ी सी क्लिप यहाँ के लिए हमने और कुछ भी नहीं किया है। इसके बाद हम लोग जितने भी रिश्तेदार हमारे थे सबके यहाँ घूमने गए, काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया घूमने में ही और हो गई थी शाम और यहाँ पर बज गए हैं रात के आठ। थोड़ा सा टाइम लग गया है, किसी के भी घर जाओ तो टाइम तो लग ही जाता है। और इसके बाद फिर हम लोग वापस आने ही वाले थे, तो रास्ते में ये पड़ता है मंदिर और हम लोग आ चुके हैं यहाँ पर। तो ये है ज्वालामुखी मंदिर और ये शक्ति नगर में पड़ता है। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं जो कि सिंगरौली ज़िले से ही मेरी वीडियो देखते हैं, तो वो सब तो जान ही जाएंगे, उन सबको पता होगा। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा ज़रूर, क्योंकि ये ज्वालामुखी मंदिर काफ़ी ज़्यादा फेमस है इस इलाके में। तो हम लोग आ गए थे मंदिर, नवरात्र के टाइम पे नहीं आ पाए थे, इसलिए हमने सोचा यहीं से गुजर रहे हैं, शाम का टाइम था तो मंदिर हो करके और फिर चलते हैं वापस। तो आप देख ही सकते हैं मंदिर कितना खूबसूरत सजा हुआ है। वैसे ये हमेशा इस तरीके से रहता है, लेकिन अभी नवरात्र का टाइम था, इस वजह से काफ़ी ज़्यादा चहल पहल है मंदिर में।
और बस यहाँ पे हम लोग आए जैसे ही मेन गेट के अंदर, तो कुछ दुकानें यहाँ पे बनी हुई हैं और यहीं से हम लोगों ने प्रसाद ले लिया है। और ये जो टोकरी में सब कुछ देते हैं प्रसाद में, और फिर इसके बाद हम लोग वापस आएंगे तो पैसे यहाँ पे देंगे और ये टोकरी इनको वापस कर देंगे। इस तरीके से होता है। चप्पल जूते वहीं पे हम लोग उतार करके ही अंदर गए हैं यहाँ से। और रास्ते में एक बहुत बड़ा सा आप देखे हैं मूर्ति, और इसके बाद फिर हम लोग आ जाएंगे आगे की तरफ। तो आप देख सकते हैं सामने में जो आ, मंदिर का ऊपर का गुंबद दिख रहा है, काफ़ी अच्छे से अभी बन गया है। पहले तो इतना वो नहीं था, अभी बहुत सारी चीज़ें चेंज हो गई हैं। हम लोग एक साल पहले आए थे इसी टाइम पे, तो अंदर आए और अंदर बहुत ज़्यादा भीड़ थी, आप देख सकते हैं। और लाइन लगी हुई थी, जेंट्स की लाइन अलग थी और लेडीज़ों की लाइन अलग थी, लेकिन लेडीज़ों में बहुत ज़्यादा भीड़ थी, दो लाइनें लगी हुई थी, लेकिन जेंट्स वाले में एक ही लाइन थी। तो फिर मैंने हस्बैंड को दे दिया था टोकरी प्रसाद वहाँ पर चढ़ाने के लिए, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा पीछे थी। तो मैं और अन्या इधर साइड में खड़े थे और हस्बैंड और आरुष उधर साइड में दूसरी लाइन में लगे थे। तो बस धीरे धीरे लाइन खिसक रही थी, बहुत ज़्यादा वैसे टाइम नहीं लगा, आधे घंटे लगे थे हमको यहाँ पे लाइन में खड़े हुए। धीरे धीरे करके धीरे धीरे करके हम लोग आगे पहुँचे और माता रानी के दर्शन किए। इसके बाद फिर हम लोग बाहर आए और ये यहाँ का आप देख सकते हैं माता रानी का दरबार है यहाँ पर, जहाँ पे प्रतिमा बैठाई गई हैं। तो यहाँ पे तो बहुत अच्छे से मैं नहीं दिखा पाई, काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी और वैसे भी यहाँ पे पूजा वगैरह नहीं करने देते हैं बहुत देर तक। बस वहाँ पे सारा सामान आप दे दीजिए और जो पंडित जी रहते हैं ना वो सारा प्रसाद वगैरह वहीं पे चढ़ा करके नारियल तोड़ करके और फिर निकल जाना होता है, और बाकी वहाँ पे कुछ भी नहीं करने देते हैं। तो बस हम लोग भी दर्शन वगैरह करके और फिर आ गए हैं बाहर। और ये देखिए आप सभी को आप अभी मैं अच्छे से दिखा रही हूँ, मंदिर बहुत सुंदर ये अभी बना हुआ है, पहले यहाँ पे इस तरीके से नहीं बना हुआ था। तो मंदिर में दर्शन कर लिया है हम लोगों ने और फिर आ गए हैं बाहर। और बाहर आए तो यहाँ पे लगा हुआ है मेला, और मेले में झूले वगैरह जो होता है हर जगह मेले में बहुत सारी दुकानें, झूले, बस यही सब था। तो हम लोग यहाँ पे भी आ गए, थोड़ा सा मेला भी देख लेते हैं। और सबसे ज़्यादा जिद बच्चों की थी मेला में घूमने के लिए। मेले में घूमने में सबसे ज़्यादा ये था कि हमें झूला झूलना है। और झूला तो वैसे भी जब हम लोग यहाँ पे आए थे, एंटर किए थे, तो बाहर से ही दिख रहा था, बच्चे जान गए थे तो काफ़ी ज़्यादा जिद करने लगे कि मम्मा चलिए जल्दी से झूला झूलना है हमें। और ये देखिए हम लोग आ चुके थे यहाँ पर झूले बहुत सारे थे, जितने भी होते हैं हर मेले में नॉर्मली, बस वही सारे झूले थे। और बहुत सुंदर भी लग रहा था शाम के टाइम पे, काफ़ी सारा झूला, बहुत सारी भीड़, मतलब बहुत ज़्यादा चहल पहल थी। और अभी अभी जैसे नवरात्र ख़त्म हुई है ना, तो इस टाइम पे भीड़ बहुत ज़्यादा थी। और ये देखिए, ये जो ऊपर में सबसे बड़ा वाला झूला था ना, इसी में इन लोगों को जाने की तैयारी थी। तो मैं तो नहीं झूलती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता है। बच्चे और हस्बैंड जाएंगे ये तीनों लोग। वैसे हस्बैंड का भी मन नहीं था, लेकिन बच्चों को ले कर के तो जाना ही पड़ेगा, इनको अकेले नहीं छोड़ सकते ना बड़े वाले झूले में वो भी, तो इसलिए फिर हस्बैंड चले गए थे। और भीड़ इतनी ज़्यादा थी कि यहाँ पर टिकट लेने के बाद भी काफ़ी देर तक खड़े रह गए थे। एक दो राउंड होने के बाद फिर इन लोगों का नंबर आया था। तो भीड़ बहुत ज़्यादा थी और मैं तो बाहर से इधर से ही खड़े होकर के देख रही थी इन लोगों को, और मुझे तो झूले की तरफ देख कर के भी बहुत ज़्यादा चक्कर सा आ रहा था, तो मैं उधर साइड ज़्यादा देख ही नहीं रही थी। और ये यहाँ पर बच्चे चले गए हैं। और झूला वगैरह झूलने के बाद फिर हम लोग यहीं से डिनर कर लिए थे। और इसके बाद फिर कुछ भी नहीं, इसके बाद हम लोग कहीं भी नहीं घूमे, सीधा घर आ गए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा देर हो गई थी, बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था, लगभग रात के ग्यारह बज गए थे। और घर आने के बाद देखिए मैं यहाँ पे बैठ गई थी प्रसाद निकाल कर खाने के लिए। और ये है वहाँ का पेड़ा, जो कि ज्वालामुखी मंदिर का ये फेमस पेड़ा है, वहाँ पर यही प्रसाद में दिया जाता है, यही वाला पेड़ा मिलता है वहाँ पे प्रसाद में चढ़ाने के लिए। तो वही हम लोग आए थे यहाँ पे बैठ कर के थोड़ा सा खाएंगे प्रसाद, पानी पियेंगे। और अब हो गई है रात काफ़ी ज़्यादा, तो चलिए फ्रेंड्स आज का ये व्लॉग भी मैं यहीं पर एंड करती हूँ। I hope आप सभी को पसंद आया होगा, और पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए व्लॉग में। Thanks for watching, bye bye, take care, good night.